Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन मैथ का एक्सरसाइज टेन का डी। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने टेन का सी पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो टेन डी में आप लोग कुछ इंट्रोडक्शन देखेंगे, कुछ परिभाषा जानेंगे, कुछ चतुर्भुज के गुण को जानेंगे और फिर आप लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो देखिए, इसमें सबसे पहले हमने आप लोगों को बताया भी था चतुर्भुज के प्रकार में, आयत के बारे में, समचतुर्भुज के बारे में, वर्ग के बारे में। तो एक बार फिर यहाँ पर आप लोग इसको रिपीट कर लेंगे। आयत में देखिए क्या होता है। आयत जो होता है हमने बताया था, इसमें आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं। आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर भी होती हैं और प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। और एक बात इसमें ये याद रखेंगे आप लोग, आयत में यहां पर लिख लेंगे, आयत में सम्मुख कोण आमने सामने को क्या कहते हैं? आमने सामने को सम्मुख कोण या सम्मुख भुजाएं। तो यहां हम लोग भुजा लेंगे, तो सम्मुख भुजाएं समांतर व बराबर होती हैं, बराबर होती हैं। दूसरा इसमें क्या याद रखेंगे, इसके जो विकर्ण होते हैं, ये विकर्ण, ये विकर्ण भी बराबर होते हैं, विकर्ण बराबर होते हैं और एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तीसरा क्या लिखेंगे, विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं। जैसे आप लोग समांतर चतुर्भुज में, चतुर्भुज में पढ़े थे कि मतलब विकर्ण समद्विभाजित मतलब दो भागों में बट जाते हैं बराबर बराबर। समचतुर्भुज देखिए किसको कहते हैं, हमने बताया था कि समचतुर्भुज एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं, लेकिन चारों भुजाएं क्या होंगी, बराबर होती हैं, कोण नब्बे अंश का नहीं होगा। तो इसको समचतुर्भुज कहते हैं। क्या सभी ये भुजाएं बराबर होंगी, तो इस सभी भुजाएं बराबर होने का मतलब क्या इसमें याद रखेंगे, संलग्न भुजाएं बराबर लिखेंगे, संलग्न भुजाएँ बराबर, संलग्न भुजाएँ बराबर और आमने सामने का समांतर तो होगा ही। दूसरा याद रखेंगे सम्मुख, सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। संलग्न भुजाएँ बराबर या चारों भुजाएँ कहेंगे बराबर। संलग्न क्यों कहेंगे? देखिए ये और ये संलग्न है, ये और ये संलग्न है, तो जब संलग्न भुजा बराबर है तो ये भी बराबर होगा। सब एक दूसरे के संलग्न है तो संलग्न मतलब संलग्न भुजाएँ बराबर। और विकर्ण के लिए याद रखेंगे आप लोग, समचतुर्भुज में विकर्ण क्या होता है? समचतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं एक दूसरे को समद्विभाजित करेंगे, लेकिन कैसे? समकोण पर। समकोण मतलब 90 अंश के कोण पर, यहां पर 90 90 अंश का कोण भी बनेगा। तो याद क्या रखेंगे? विकर्ण समकोण पर, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, मतलब दो बराबर भागों में बंट जाते हैं। और आप लोग वर्ग में देखेंगे, वर्ग आप लोग जानते हैं, वर्ग क्या होता है? जिसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं और सभी कोण 90 अंश का। इसमें सभी कोण 90 का नहीं, सभी ये प्रत्येक कोण 90 90 के होंगे, प्रत्येक कोण 90 90 के होंगे और सभी भुजाएं बराबर। तो इसको भी कह सकते हैं कि संलग्न भुजाएं बराबर, संलग्न भुजाएं बराबर सभी कोण, सभी कोण 90 अंश। और इसमें और क्या लिखेंगे? विकर्ण। विकर्ण इसका भी क्या होगा? समकोण पर समद्विभाजित करेगा। विकर्ण, विकर्ण समकोण पर, समकोण पर समद्विभाजित, समकोण पर समद्विभाजित। तो इसको आप लोग याद रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं याद रखना। आयत में आप लोग जानते हैं आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं, सभी कोण 90 के होते हैं और जो विकर्ण होंगे इसके ये भी समान होते हैं, बस ये याद रखना है इसमें। और विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, मतलब दो बराबर भागों में बांटते हैं। इसी तरह समचतुर्भुज में संलग्न भुजाएं बराबर, मतलब चारों भुजाएं बराबर होती हैं, उसी को कहते हैं संलग्न भुजाएं बराबर। इसके विकर्ण क्या होते हैं? एक दूसरे को दो बराबर भागों में बांटते हैं और 90 अंश का कोण भी बनाते हैं। और क्या कहते हैं इसमें?
कि सम्मुख भुजाएँ समांतर भी होती हैं। इसी तरह वर्ग में सम्मुख भुजाएँ समांतर और बराबर होती हैं तो वही कहेंगे संलग्न भुजाएँ बराबर जैसे ये है, लेकिन सभी कोण इसमें नब्बे नब्बे के होंगे और विकर्ण इसके भी समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। इसको याद रखेंगे आप लोग। अब हम लोग एक्सरसाइज टेन का डी उसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक्सरसाइज टेन डी का फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। आकृति में ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज का है। ये जो आकृति है समांतर चतुर्भुज की आकृति है। कह रहा है ये प्रतिबंध बताइए जबकि यह, अब देखिए इस फिगर में कहा है कि ये जो फिगर है ये समांतर चतुर्भुज है। क्या है? समांतर चतुर्भुज है। कह रहा है अब आप अपने तरफ से कुछ ऐसा बताइए कि ये क्या हो जाए। ये मतलब अगर इसको सम चतुर्भुज करना रहे, समांतर चतुर्भुज, अगर इसको सम चतुर्भुज करना हो तो क्या हो सकता है, उसका प्रतिबंध क्या होगा, मतलब कैसे इसको हम लोग सम चतुर्भुज बना सकते हैं। फिर दूसरा क्वेश्चन में कह रहा है इसी को कैसे हम लोग आयत बना सकते हैं, और तीसरा कह रहा है इसी को हम लोग कैसे वर्ग बना सकते हैं, यही बताना कैसे। तो देखिए पहले का हम लोग जब हल कर लिखेंगे इसका आंसर तो क्या करेंगे, समचतुर्भुज कब होगा, ये समांतर चतुर्भुज। समचतुर्भुज देखिए क्या होता है, ये समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं। सम, समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं। सम चतुर्भुज में भी आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं। लेकिन सम चतुर्भुज में क्या होता है, संलग्न भुजाएं, अभी हमने बताया सम चतुर्भुज में संलग्न भुजाएं बराबर होती हैं, इसमें चारों भुजा नहीं बराबर, और सम चतुर्भुज में चारों भुजा बराबर रहेगा, बाकी समांतर इसमें है तो उसमें भी रहेगा। तो क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे संलग्न, संलग्न भुजाएं, संलग्न भुजाएं बराबर। अगर संलग्न भुजाएं हम लोग इसमें बराबर कर दें तो ये क्या हो जाएगा, सम चतुर्भुज हो जाएगा। तो यही हम लोग लिखेंगे। तो देखिए इस तरह से आंसर लिखना है। अगर इसमें संलग्न भुजाएं बराबर कर दिया जाए तो ये समांतर चतुर्भुज क्या हो जाएगा, सम चतुर्भुज हो जाएगा। इसी तरह दूसरा है, दूसरा में देखिए कह रहा है आयत होगा, समांतर चतुर्भुज आयत कब होगा। आयत में आप लोग जानते हैं क्या होता है, आमने सामने भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं। इसमें भी देखिए आमने सामने भुजाएं समांतर और बराबर हैं, लेकिन आयत में क्या होता है, सभी कोण 90 अंश के होंगे और इसमें 90 के नहीं होंगे। मतलब इसमें सभी कोण 90 कर दिया जाए तो ये आयत हो जाएगा। तो हम लोग वही लिखेंगे, प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण नब्बे अंश। आप लोग कहते हैं कि आंसर नहीं मिल रहा है, तो आंसर देखिए कई तरह से लिख सकते हैं इसको। प्रत्येक कोण नब्बे अंश लिख सकते हैं, सभी कोण नब्बे अंश लिख सकते हैं, सभी कोण समकोण या प्रत्येक कोण समकोण भी लिख सकते हैं। तो किसी भी तरह से लिखेंगे, जो जरूरी है वही होना चाहिए, तो सही है आंसर। इसमें प्रत्येक कोण नब्बे अंश, अगर एक कोण को भी नब्बे अंश कर किया जाए तो यहाँ अगर एक कोण नब्बे अंश लिखेंगे आप लोग तब भी सही माना जाएगा, क्योंकि एक कोण को जब नब्बे किया जाएगा तो सब नब्बे के हो जाएंगे। तो एक कोण नब्बे या प्रत्येक कोण नब्बे अंश लिखेंगे। थर्ड वाला हम लोग देखते हैं। थर्ड में देखिए दिया है ये वर्ग होगा। वर्ग कब होगा? जब इसके कोण नब्बे अंश के हो जाएं और सभी भुजाएं बराबर, संलग्न भुजाएं बराबर हो जाएं, तो हम लोग लिखेंगे कोण नब्बे अंश तथा कोण नब्बे अंश तथा संलग्न भुजाएं, संलग्न भुजाएं बराबर। दो बात, कोण को अगर नब्बे अंश कर दिया जाए और संलग्न भुजाएं बराबर हो जाएं तो ये क्या हो जाएगा? वर्ग हो जाएगा। तो इस तरह से हल करना है। अब हम लोग क्वेश्चन सेकेंड देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन दिया है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में निम्नांकित प्रत्येक कथन के सत्य होने पर आकृति को किस नाम से पुकारेंगे। देखिए ये समांतर चतुर्भुज जो दिया है, पहले क्वेश्चन और दूसरे क्वेश्चन दोनों के लिए यही फिगर लागू होगा। तो कह रहा है इसमें कि जो समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी दिया हुआ है, प्रत्येक कथन के सत्य होने पर इसको किस नाम से पुकारेंगे। मतलब देखिए क्या कहा है, पहले क्वेश्चन में कहा है ए बी बराबर बी सी। अगर इस फिगर में ये जो समांतर चतुर्भुज है इसमें अगर ए बी और बी सी दोनों बराबर हो जाएं, ए बी बी सी को क्या कहते हैं? संलग्न भुजाएं, यही कहते हैं। तो जब संलग्न भुजाएं बराबर होंगी तो इसको क्या कहेंगे? ए बी बराबर बी सी अगर मतलब कर दिया जाए, करा समांतर चतुर्भुज में ए बी बी सी नहीं बराबर होते हैं, आमने सामने केवल बराबर होता है। लेकिन कह रहा है कि ए बी के बराबर अगर बी सी कर दिया जाए तो इसका नाम क्या हो जाएगा, किस फिगर में बदल जाएगा। तो आप लोग जानते हैं कि सम चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज सब एक ही जैसा होता है, बस सम चतुर्भुज में सभी भुजाएं बराबर, समांतर में आमने सामने के बराबर होती हैं। तो अगर हम इसमें जब संलग्न भुजाएं ये बराबर कर रहे हैं ए बी बराबर बी सी, तो ये क्या हो जाएगा? सम चतुर्भुज। तो वही इसको लिख देंगे पहले वाले के लिए, क्या हो जाएगा ये?
सम चतुर्भुज बन जाएगा, सम चतुर्भुज। सेकेंड वाले को हम देखते हैं, कह रहा है कि अगर इस फिगर को समांतर चतुर्भुज वाले में कोण ए बी सी नब्बे कर दिया जाए, ए बी सी नब्बे मतलब इस बीच वाले का नाम लिया है, देखिए ए बी सी मतलब ये वाला अगर नब्बे कर दिया जाए तो ये क्या होगा, तो आप लोग जानते हैं आयत हो जाएगा। इसको जब सीधा कर देंगे, समांतर चतुर्भुज में आमने सामने समांतर बराबर होती हैं और आयत में भी, लेकिन आयत में प्रत्येक कोण नब्बे का हो जाता है और इस समांतर चतुर्भुज में नहीं। तो यहाँ नब्बे जब कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जो समांतर चतुर्भुज है ये हो जाएगा आयत। और थर्ड नंबर देखिए कहना है कोण ए बी सी बराबर नब्बे, अगर ये नब्बे कर दिया जाए और ए बी बराबर बी सी और ए बी बराबर बी सी भी कर दिया जाए तब क्या होगा। तो हमने आप लोगों को बताया जब एक कोण भी नब्बे कर देंगे और ए बी बराबर बी सी मतलब संलग्न भुजाएं बराबर कर देंगे तो वर्ग हो जाएगा। तो इसको आप लोग लिखेंगे वर्ग। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है वर्ग में, कहा है वर्ग में जो वर्ग होता है, वर्ग देखिए वर्ग में ये सभी भुजाएं बराबर होती हैं, आमने सामने की समांतर होंगी और कोण नब्बे अंश के होते हैं। ये होता है वर्ग। तो कहा है वर्ग में भुजाओं की लंबाइयां होती हैं, क्या भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। भुजाओं की लंबाइयां जो होंगी बराबर होंगी, तो इसमें बराबर भर लेंगे। उसके बाद देखिए विकर्ण, विकर्ण होते हैं, हमने विकर्ण बताया इसमें क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो विकर्ण को भी लिखेंगे बराबर। प्रत्येक कोण होता है, प्रत्येक कोण कितने अंश का होगा, नब्बे अंश का, या समकोण भी कह सकते हैं। विकर्ण एक दूसरे के होते हैं, विकर्ण एक दूसरे के क्या होते हैं वही लिखेंगे बराबर, या लिख सकते हैं कि एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ये भी लिख सकते हैं, और बराबर होते हैं ये भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब हम लोग अगले पार्ट में आगे के क्वेश्चन को जो सॉल्व करने वाला क्वेश्चन है, ये तो खाली जगह भरने वाला क्वेश्चन था, सही गलत बताने वाला था और फिगर को देख के बताने वाला क्वेश्चन था। अब हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाला है उसको अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।